दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Englishaniyat पर, जहां पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं top 10 objective questions जो कि प्ले लिखा गया है William Shakespeare के द्वारा, जिसका नाम है Hamlet. दोस्तों, इससे पहले के वीडियोस में हमने William Shakespeare की बायोग्राफी, William Shakespeare का एक प्ले जिसका नाम है Hamlet, उसको डिस्कस कर रखा है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर के देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि कोई भी वीडियो अगर मैं अपलोड करता हूं englishliterature या ग्रामर से रिलेटेड तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना topic objective questions of Hamlet. दोस्तों, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने लिखा हुआ है। क्वेश्चन है, in what country does Hamlet primarily take place, यानी कि जो Hamlet प्ले है वो किस कंट्री में स्टार्टिंग में दिखाया गया है। ऑप्शन ए है फ्रांस, ऑप्शन बी है डेनमार्क, ऑप्शन सी इंग्लैंड या ऑप्शन डी जर्मनी। जब मैंने आपको प्ले बताया था तो उसमें मैंने बताया था कि जो प्ले ओपन होता है घोस्ट के साथ, घोस्ट दिखता है कहाँ पे, जो कि एल्सिनोआ या फिर एल्सिनोर, अ, शायद ऐसा ही कुछ नाम है, वो एक, अ, कैसल है जो कि डेनमार्क में है और डेनमार्क के राजा होते हैं Hamlet, जिनका भूत दिखता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपका बी सही है। याद रखिएगा ये सारे क्वेश्चंस आपके competitive exams में ज़रूर पूछे जाते हैं किसी न किसी रूप में या फिर घुमा फिरा के किसी तरह से। तो ये बात आप हमेशा याद रखिए कि इस जो सारे क्वेश्चंस हैं वो आपके competitive exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। competitive exam कोई भी हो, चाहे TGT, PGT या फिर NVS, KV या कोई भी english literature से एग्जाम हो रिलेटेड, तो उसमें आपको ज़रूर पूछा जाएगा। तो पहला आंस-, पहले क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी डेनमार्क। बढ़ते अगले क्वेश्चन पे। तो आपका अगला क्वेश्चन है, who do the guards first tell about the ghost that has appeared before them, यानी कि गार्ड्स जो कि उस कैसल की रखवाली कर रहे थे जिनके सामने घोस्ट दिखाई दिया था, तो उन गार्ड्स ने सबसे पहले किसको जाकर के बताया था कि वहाँ पे Hamlet का भूत दिख रहा है? Hamlet को बताया था, होरेशियो को बताया था, क्लॉडियस को बताया था या फिर गर्ट्रूड को बताया था? तो इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों, होरेशियो को बताया था। होरेशियो जो कि Hamlet का बेस्ट फ्रेंड था, उसको जाकर के इन्होंने बताया था। तो होरेशियो ने जा करके ये बात Hamlet को बताई थी। ठीक है, तो होरेशियो ने Hamlet को बताया था, गार्ड ने होरेशियो को बताया था, ये आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अपना अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, who is Hamlet in love with. Hamlet किसके साथ प्रेम में था या किससे प्रेम करता था? गर्ट्रूड से, जूलियट से, होरेशियो से या फिर ओफीलिया से? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा Ophelia, option number D. Ophelia जो कि पोलोनियस की बेटी थी। पोलोनियस क्लॉडियस का एक सोल्जर था उसी राज में, और उसकी बेटी थी ओफीलिया जो कि Hamlet को लाइक करती थी और Hamlet भी ओफीलिया को बहुत लाइक करता था।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। How is Claudius related to Hamlet? Claudius का Hamlet से क्या रिश्ता था? क्लॉडियस Hamlet का क्या लगता था? Option A cousin, option B uncle, option C brother या ऑप्शन डी फादर। दोस्तों हमने प्ले में पढ़ा है कि क्लॉडियस किंग Hamlet का भाई था छोटा, और किंग Hamlet का बेटा था प्रिंस Hamlet. तो इस तरह से क्लॉडियस Hamlet का चाचा लगेगा, यानी कि अंकल। ऑप्शन नंबर बी। जब मैंने आपको प्ले पढ़ाया था, ये, ये इसकी समरी बताई थी, तो भी मैंने आपको क्लियर किया था जब मैं करेक्टर्स बता रहा था उस टाइम भी, और जब मैंने प्ले पढ़ाई थी उस टाइम भी। ठीक है, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। Question number five, how did Claudius kill Hamlet's father the king? यानी कि जो क्लॉडियस था उसने अपने भाई या फिर Hamlet, प्रिंस Hamlet के फादर Hamlet को, जो किंग Hamlet थे, उनको किस तरह से मारा था? ऑप्शन ए है स्टैब्ड हिम विद डैगर, मतलब कि चाकू से चाकू घोंप के मारा था। ऑप्शन बी है poured poison in his ear, उनके कानों में जहर डाल के मारा था। ऑप्शन सी है इन अ सॉर्ड डुअल, यानी कि तलवार की लड़ाई करते समय मारा था। या फिर ऑप्शन डी है had him murdered by thugs, यानी कि गुंडों से उसको उनको मरवा दिया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों जब वो सो रहे थे तो उनके कानों में क्लॉडियस ने जहर डाल दिया था, जिससे उनकी मौत हो गई थी। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, who returns as a ghost and tell Hamlet to kill Claudius? यानी कि घोस्ट के रूप में, भूत के रूप में कौन वापस आया था Hamlet को बताने कि क्लॉडियस ने उनको मारा है, क्लॉडियस को जाकर के मार दो। तो मैंने अभी जैसे कि आपको पीछे एक्सप्लेनेशन दिया, आपको आराम से इसका आंसर पता होगा कि वो घोस्ट किसका था, ऑप्शन नंबर ए Hamlet के फादर का। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, who says to be और not to be? Claudius, Polonius, Hamlet, Horatio. दोस्तों अगर आप Hamlet प्ले पढ़ रहे हैं और आपको ये नहीं पता कि टू बी और नॉट टू बी लाइन किस प्ले से है या फिर उसको किसने कहा है, तो फिर आपका Hamlet प्ले पढ़ना ही बेकार है, क्योंकि ये most iconic, most famous line है इस Hamlet प्ले का। अगर अभी तक आपको ये नहीं पता तो आप ये जान लीजिए। To be और not to be that is the question, ये पूरा लाइन है इसका। और ये कब कहता है? जब Hamlet अपने चाचा क्लॉडियस को देखता है कि वो बैठ के प्रेयर कर रहा है और Hamlet उसको मारना चाहता है, तब वो सोचता है कि मैं इसको मारूं या ना मारूं, ये मेरे दिमाग में सवाल है। वहीं पे कहता है टू बी और not to be, that is the question. और वो क्यों मारना चाहता है? क्योंकि उसने उसके फादर को मारा था। और ये क्यों नहीं मार पाता है क्लॉडियस को? क्योंकि वो सोचता है कि जब क्लॉडियस प्रेयर कर रहा है तो वो सीधे हेवन में जाएगा और मेरे फादर को जो इसने मारा है उसको तो नर्क में जाना चाहिए, है ना, तो इसलिए वो नहीं मारता है उनको। तो ये किसने कहा था? Hamlet ने कहा था।
<clears throat> सॉरी, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, why does Hamlet not kill the king while the king is praying. ये मैंने अभी आपको बताया इससे पिछले क्वेश्चन में कि जब राजा प्रेयर कर रहा था तब Hamlet ने राजा को क्यों नहीं मारा। ऑप्शन ए है because he fears the king would go to heaven. Option B है because he has second thought about killing. Option C है because he think Ophelia will disapprove. या ऑप्शन डी है because he does not have his poison with. यानी कि वो ये सोचकर नहीं मारा कि वो स्वर्ग में चला जाएगा, या फिर वो ये सोचकर नहीं मारा कि उसके दिमाग में कोई दूसरा आइडिया था उसको मारने का, या फिर वो इसलिए नहीं मारा कि ओफेलिया इस बात को लेकर के बहुत नाराज़ हो जाएगी, या फिर ऑप्शन डी है वो इसलिए नहीं मारा क्योंकि उसने अपना जहर नहीं लाया था साथ में। तो बिल्कुल उसने इसलिए नहीं मारा क्योंकि अगर वो इसको मारता उस समय तो ये स्वर्ग में चला जाता और इसको नर्क में जाना चाहिए, तो इसलिए उसने Hamlet ने उस किंग को नहीं मारा था। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, how did Ophelia die. Ophelia कैसे मर गई? ऑप्शन ए है ड्रॉन, डूब करके। ऑप्शन बी है इलनेस, किसी बीमारी से। ऑप्शन सी है पॉइजन, जहर खाकर, या ऑप्शन डी है ओल्ड एज, अपने वृद्ध अवस्था की वजह से। तो इसका मैंने आपको प्ले, प्ले जब पढ़ा था तो मैंने बताया था जब ओफीलिया के फादर पोलोनियस को Hamlet मार देता है तब वो इस शोक में आकर के अपने आप को नदी में कूद के डुबा करके जान दे देती। तो ऑप्शन ए आपका सही होगा, ड्रॉन्ड। ठीक है, आपका लास्ट क्वेश्चन है why does not sorry who does not die in the final scene, कि लास्ट के सीन में, फाइनल के सीन में किसकी मृत्यु नहीं होती है? क्लॉडियस की, लेर्टिस की, होरेशियो की या Hamlet की? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा सी। कैसे होगा? क्योंकि जब लड़ाई होती है, डुएल होता है, तो लेर्टिस के तलवार में जो पॉइजन लगा होता है तो वो तलवार होरेशियो को लग चुकी, उनको Hamlet को लग चुकी होती है, ठीक है। और फिर वही तलवार Hamlet लेकर के लेर्टिस को भी मार देता है, स्टैब कर देता है, तो लेर्टिस तुरंत मर जाता है। और जब Hamlet को पता चलता है कि इस तलवार में जहर लगा हुआ है और वो भी मरने वाला है, तो वो मरते मरते क्लॉडियस को ही मार देता है। और गर्ट्रूड तो पहले ही वो शरबत पी के मर जाती है, मैंने आपको प्ले में बताया था लास्ट में, scene number five, act, act number five में, ठीक है। तो लास्ट में बचता कौन है? होरेशियो। Hamlet जाते जाते कहा जाता है होरेशियो से कि सबको बताना हमारी कहानी, ठीक है ना। तो ये थे हमारे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके competitive exams में शायद पूछे जा सकते हैं। और अगर आपके इंस्टीट्यूशनल एग्जाम में भी इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं एक ऑब्जेक्टिव, तो बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, हो सकता है पूछा जाए, क्योंकि Hamlet अगर प्ले है आपके में तो ये सारे क्वेश्चंस बहुत कॉमन है कि जो हमेशा लगभग पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं कि अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।